नमस्कार, स्वागत है आप सभी का FUTURE FIRST CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का जो सेशन है इसमें हम चर्चा करेंगे आपके जो vmou के जो असाइनमेंट है उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। और असाइनमेंट जो हैं जिनका एडमिशन सेशन जो है जुलाई 2022 में जिन्होंने एडमिशन लिया है, चाहे वो प्रमोटिव फॉर्म फिल करके एडमिशन लिया हो या फिर उनका जो है न्यू एडमिशन हो, या फिर जनवरी 2023 में जिन्होंने एडमिशन लिया है उनके जो असाइनमेंट जो है उनके ऊपर आज का जो सेशन है इस पे हम चर्चा करेंगे। उनको कैसे डाउनलोड करना है, कैसे उनको सबमिट करना है, कंप्लीट जो इन्फॉर्मेशन है वो आज का जो सेशन है इसमें हम चर्चा करेंगे। तो आज का जो सेशन है वो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको जो है vmou की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको आपको ओपन करना है। जैसे ही आप गूगल पे जो है सर्च करेंगे vmou, तो vmou की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार से जो है आपके पास इंटरफेस आएगा। तो इसमें जैसे ही नीचे जाएंगे तो आप राइट साइड में जो है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा स्टूडेंट वन व्यू का। इस स्टूडेंट वन व्यू पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप स्टूडेंट वन व्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपने जब एडमिशन लिया था तो उसके कुछ टाइम बाद आपको स्कॉलर नंबर जो है अलॉट हो जाता है, जो आपका रोल नंबर भी होता है उसको आपको यहाँ पे फिल करना है। और यहाँ पे जो कीबोर्ड दिया हुआ है इसमें आपका जो डेट ऑफ बर्थ जो है यहाँ से चूज कर कर देन आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका जो स्टूडेंट वन व्यू है वो ओपन हो जाएगा। अब स्टूडेंट वन व्यू ओपन हो जाएगा, ऊपर जो है आपकी कुछ कॉमन डिटेल्स रहेंगे, आपका नेम्स वगैरह रहेगा, एड्रेस वगैरह रहेगा। एंड नीचे जो है कुछ इस प्रकार से आपको स्लॉट्स आपको मिलेंगे, जैसे आपका admission details, assignment status, study material आपका जो डिस्पैच जो, जो हुआ है उसका डिटेल्स, इस प्रकार से आपको स्लॉट मिलेंगे। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो जुलाई 2021, जुलाई 2022 में जिन्होंने एडमिशन लिया था तो उनके जो यहाँ पे असाइनमेंट जो हैं वो यहाँ पे अपडेट हो चुके हैं। जैसे यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे, तो जैसे ही हम इस डाउनलोड ऑप्शन पर जो है क्लिक करेंगे तो आप अपने जो असाइनमेंट जो हैं वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये सारे जो असाइनमेंट जो हैं वो आपको एडमिशन डिटेल्स यहाँ पे जो आ रहा है इस स्लॉट में आपको मिलेंगे। असाइनमेंट स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो जैसे आप असाइनमेंट सबमिट करेंगे तो आपको जो असाइनमेंट जो है वो रीजनल सेंटर पर रिसीव हुए हैं या नहीं हुए हैं उसकी डिटेल यहाँ पे आपको मिल जाता है। एग्ज़ाम डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो आपका जो एग्ज़ाम डिटेल्स है, आपका रिजल्ट जो है, ओल्ड जो रिजल्ट है वो यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो इस प्रकार से आपका जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट स्लॉट्स बने हुए हैं, इनको आप चेक करते रहें, देखते रहें किस प्रकार से आपके स्टडी मटेरियल जो है एंड जो असाइनमेंट जो है वो किस प्रकार से अपडेट हो रहे हैं। ये तो जुलाई 2022 जिनका एडमिशन सेशन था उनके जो है असाइनमेंट का जो ऑप्शन है यहाँ पे आ गया है। अब हम चर्चा करते हैं जिनका एडमिशन सेशन जनवरी 2023 का है, उनके जो असाइनमेंट है उनको कैसे यहाँ पे मिलेगा। जैसे जिन्होंने जनवरी 2022 में एडमिशन लिया था, फर्स्ट टाइम एडमिशन होता है जनवरी 2022 में, तो ये जो एडमिशन है जनवरी 2022, यहाँ से आपको पता चलता है कि आपकी मैक्सिमम ड्यूरेशन क्या है कोर्स की, ठीक है। ये कुछ अदर इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ, काफ़ी स्टूडेंट को पता नहीं होता है इस चीज़ का। इसके बाद जैसे ही आप नीचे आएंगे तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपका आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे जिनका एडमिशन जनवरी 2022 और जनवरी 2023 जो है उनके असाइनमेंट यहाँ पे आ गए हैं। जैसे यहाँ पे जनवरी 2023 का है तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड का। इस डाउनलोड पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके जो असाइनमेंट है वो क्वेश्चन जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब उन क्वेश्चनों को कैसे बनाना है, उनको कैसे सबमिट करना है, कैसे उनको जो है आपको लिखना पड़ेगा, कैसे आपको फाइल में बनाना है, उसके लिए आपको जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए आपको FUTURE FIRST CLASSES का एक एप्लीकेशन है उसको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। FUTURE FIRST CLASSES का एप्लीकेशन है, इसको आप डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद जो है आप नीचे यहाँ पे देख सकते हो एक ऑप्शन आएगा यहाँ पे स्टोर का। इस स्टोर ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको जो भी कोर्सेज जो हैं असाइनमेंट से संबंधित, आपके प्रोग्राम से संबंधित जो भी कोर्सेज जो हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे आपका जो है असाइनमेंट का एक कोर्स है, इसमें आपको क्या-क्या मिलेगा, आपकी क्वेश्चन की जो बुकलेट जो है वो आपको मिल जाएगा। जो असाइनमेंट आपने डाउनलोड किया है स्टूडेंट वन व्यू से उसको आप देखिए, इस क्वेश्चन बुकलेट से आप मैच कीजिए, यदि वो सेम टू सेम है तो आपके लिए जो है ये असाइनमेंट जो है ये आपके लिए है, इस कोर्स को आप एक्सेस कर सकते हैं। असाइनमेंट को कैसे बनाना है उसके कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इसमें दिया हुआ है, इसमें एक वीडियो है उसको कंप्लीट देखिए, उसको एनालिस कीजिए, देन आपको असाइनमेंट स्टार्ट करना है। उसके बाद जो है असाइनमेंट के जो सॉल्यूशन की जो पीडीएफ जो है वो इस सेक्शन में मिलेगी। आपके जो भी पेपर्स जो हैं उनके असाइनमेंट की जो सॉल्यूशन जो है उनकी जो पीडीएफ जो है वो इसमें आपको मिल जाएगा। उन पीडीएफ को देख के आप अपना जो है आंसर लिख-, लिखें और फाइल को जो है कंप्लीट करके उसको सबमिट कर दीजिए। तो ये जो है ये प्रोसेस है। तो जनवरी 2023 जिनका एडमिशन सेशन है एंड जुलाई 2022 जिनका एडमिशन सेशन है उनके जो असाइनमेंट हैं वो यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं। अपने असाइनमेंट टाइम से बढ़ाइए, टाइम से सबमिट करवाइए, अदरवाइज़ बाद में जो है काफ़ी प्रॉब्लम हो जाती है, असाइनमेंट कब सबमिट करवा-, करवाने हैं, कब last date आएगा। तो इन तमाम जो आपकी जो है समस्याएं जो हैं उनसे बचें। असाइनमेंट टाइम से सबमिट करवाना है आपको, एग्ज़ाम टाइम से दें या नहीं दें, लेकिन असाइनमेंट आपको टाइम से सबमिट करवाना है। यदि असाइनमेंट यदि आप टाइम से सबमिट नहीं करवाते हैं तो आपको जो है काफ़ी आगे जो है प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, last date का पता नहीं चलता। तो आज का जो सेशन था उसमें हमने यहाँ पे चर्चा की है। अन्य प्रकार की यदि आपकी कोई भी क्वेरीज है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, निश्चित तौर से आपकी कमेंट का जवाब दिया जाएगा यदि रिलेवेंट कमेंट होगा। और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, काफ़ी स्टूडेंट को पता नहीं होता है उनके एडमिशन सेशन के असाइनमेंट आ गए हैं, उनको सबमिट करना है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। एंड जिन।